क्वेश्चन जो सॉल्व करेंगे Exercise 2A का, चलते क्वेश्चन नंबर हम वन से लेकर फोर्टी तक सॉल्व कर चुके थे, बिल्कुल फोर्टी तक सॉल्व हो चुका था। आज क्वेश्चन जो सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। देखिए इस प्रकार क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है। फाइनली आपके पास टोटल यहाँ पर फिफ्टी वन क्वेश्चन है, फोर्टी वन से टू फोर्टी फिफ्टी वन। चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन हमारे पास इस प्रकार है, देख लीजिए। इंटीग्रेशन दे चुका है कॉस का पावर फाइव एक्स। यहाँ पर देखिए हम इसे तोड़ेंगे इस प्रकार, यहाँ पर आपको ऑड लिखा हुआ है, ऑड संख्या। यहाँ पर देखिए इसको कॉस का पावर दो तोड़ दिए, ये कॉस का पावर थ्री तोड़ दिए। इस तरीके से वापस इसको ज्वाइंट करेंगे तो हमारे पास आ चुका होगा कॉस का पावर फाइव, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ऐसा कर लीजिए, ये कॉस का पावर दो है, वापस से एक और ले लीजिएगा तो, और यहाँ पर कॉस का पावर तीन है, एक और इसको दे दीजिएगा तो ये कॉस का पावर चार हो चुका होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मतलब इसको आप फाइनली अब बात करें तो इसको तोड़ने का जो मतलब हुआ वो क्या बनता वो देखिए, ये इस तरीके से नहीं भी तोड़ेंगे तो चलेगा। यहाँ पर डायरेक्टली आप कॉस फाइव है ना, कॉस का पावर फाइव है तो इसको कॉस फोर एक्स लिख दीजिए, ये कॉस एक्स लिख दीजिए, इतना कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ये देखिए ये कॉस स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर है। अब देखिए यहाँ पर ये तो आपको इस तरीके से है और ये one minus sine square cos square का वन माइनस साइन स्क्वायर। अब यहाँ पर करेंगे काम आगे क्या वो देखिएगा, ये आपको साइन के रिस्पेक्ट में यहाँ पर कॉस है, ऐसा कुछ पुट करना है कि हमको कॉस इंटू डी एक्स हो जाए और ये आपको साइन के जगह पर कुछ ऐसा पुट करते हैं। तो हमने साइन के जगह पर जेड पुट किया, मतलब साइन एक्स के जगह पर जेड, और साइन का जो डिफरेंशिएशन होता है वो कॉस होता है जो हमारे बगल में बैठा हुआ है यहाँ पे। तो इसके जगह पर आपको डी एक cos x into d x के जगह पर डी जेड आसानी से हमारा इस तरीके से आ चुका है। और ये आपको ए माइनस बी का होल स्क्वायर हमने तोड़ दिया, a square minus two a b plus b square. तो चलिए ये आपको इसका आपको वन का जेड और टू जेड टू है और जेड स्क्वायर है ना, इस जेड का पावर तीन बट्टा तीन, जेड का पावर चार है, तो आपको पाँच बट्टा पाँच इंटीग्रेशन कर दिया हमने, जो नॉर्मल सा होता है, जेड के जगह पर साइन एक्स पहुंचा दिया। तो ये आपका क्वेश्चन क्या हुआ, सॉल्व हुआ। ये क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी वन, फोर्टी टू है। देखिए कॉट का पावर चार एक्स है, हमने इसे क्या किया, कॉट का स्क्वायर का स्क्वायर कर दिया, ये तो कर सकते हैं ना। चलिए यहाँ पर कॉट स्क्वायर एक्स बराबर जो ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला होता है cosec square x minus one, ये हमने इसका काम किया और ये आपको होल स्क्वायर है। फाइनली यहाँ पर आपको a square minus two a b plus b square, ये फार्मूला तो आप जानते ही है। तो यहाँ पर हम इसे कैसे तोड़ते हैं, a square minus two a b plus b square. तो ये देखिए आपके पास इस तरीके से यहाँ पर फाइनली आ चुका है। हमने कॉस का पावर चार इसको टू टाइम लिख दिया, cos cos square x into cos square x, वापस से आपको इतना मिल जाएगा ना, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा यहाँ पर। चलिए फाइनली अब हम देख सकते हैं हमारे पास जो आ चुका one plus cot square x, ये कैसे आ गया देखिए, ये कॉस स्क्वायर को हमने तोड़ दिया, सॉरी कॉस नहीं ये कॉसेक है, कॉसेक स्क्वायर एक्स को हमने तोड़ा one plus cot square x, और one plus cot square x बराबर कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे।
तो अपन के पास आ चुका है आपको cosec square x minus two cosec square x plus one. आप देख सकते हैं यहाँ पर हम कर क्या रहे हैं कि ये आपको माइनस टू कॉसेक स्क्वायर है और यहाँ पर हम ऐसा कुछ करते हैं कि जो हमारा कॉसेक स्क्वायर में कुछ आ जाए, तो हम यहाँ पर करते कॉट एक्स बराबर जेड, बिल्कुल। तो यहाँ पर कॉट एक्स बराबर आप जब जेड पुट कर लेते हैं तो आपके पास जो फाइनली आ चुका होगा वो क्या आ चुका होगा वो देख लीजिए कि minus cosec square x into d x. ये कैसे आ चुका है, क्योंकि कॉट एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है और ये आपको डी जेड के बराबर हो चुका है। मतलब ये अलग अलग इसका इंटीग्रेशन करें तो ये, ये वाला मेरा काम बन चुका होगा। ओके, और ये वाला का के साथ आपको अलग हो चुका है, तो ये अलग अलग इंटीग्रेशन हमने कर दिया। और यहाँ पर देख सकते हैं ये वन, ये, ये आपको आ चुका है one plus z square into d z, और यहाँ पर आपको ये माइनस इसमें गुना हो जाता तो माइनस जेड प्लस जेड का पावर तीन माइनस टू। और यहाँ पर देखिए ये कॉसेक स्क्वायर है, इसका तो आप तो जानते ही हैं कॉसेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन, तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, वन का भी आप जानते ही हैं, तो वन का आपको एक्स होता है यहाँ पर, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आपको कॉसेक स्क्वायर का माइनस कॉट और एक वन का एक्स। चलते आगे यहाँ पर प्लस सी और यहाँ पर आपको जेड का मान पुट कर दिया। फाइनली आपका यहाँ पर जो आंसर है ये आपको यहाँ पर आ चुका है। ओके, तो इस तरीके से आपका आ चुका है, टू कॉट एक्स में से एक कॉट एक्स गया तो कॉट एक्स हो चुका है, तो इस तरीके से आपका आंसर यहाँ पर आ गया। ये forty two, four sorry forty three है। यहाँ पर आपको इंटीग्रेशन दे चुका कॉसेक का पावर फोर एक्स। अब चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको हम रिपीट टाइम लिख दिया। देखिए अगला वाला जो क्वेश्चन था वो क्या था वो हम देख लेते हैं। ये कॉट का पावर आपको चार और यहाँ पर आपको जो है कॉसेक है, तो कंफ्यूजन नहीं पालना है। ये कॉसेक स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर था और यहाँ पर आपको हमने क्या कर दिया, टू टाइम लिख दिया इसको। अब देखिए इसका फॉर्मूला तोड़ दिया तो आपको यहाँ पर फिर वापस से हमने इसके जगह पर कॉट एक्स जेड पुट किया, वापस से अभी जस्ट जो देखे क्वेश्चन उसी प्रकार ये आ चुका है। यहाँ पर आपको ये इसके जगह पर आपको डी जेड आ जाएगा, लेकिन माइनस के साथ माइनस इधर चला जाएगा, तो आपको माइनस के साथ आपको इतना आ चुका है। माइनस बाहर कर दीजिए, वन प्लस जेड स्क्वायर मतलब जेड वन का जेड और जेड का पावर तीन बट्टा तीन, फाइनली आपका ये आंसर आ चुका है। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है। अब चलते हैं इसके साथ क्या काम करेंगे वो देखिएगा। ये एक्स का पावर तीन है, क्या है आपके पास, एक्स का पावर तीन और under root x square plus five into d x. अब क्या करते हैं इसमें हम जो है अपने पुट कर देते हैं यहाँ पर कि एक्स का पावर दो प्लस फाइव बराबर जेड, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास जो आ चुका होगा एक्स का पावर दो, ये देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, इसको एक्स का पावर थ्री था टू टाइम लिख दिया, एक्स का पावर दो into x into d x. क्यों? क्योंकि देखिए हमारे पास जो यहाँ पर अभी इसका जो डिफ्रेंशिएशन करेंगे वो हमें एक्स इंटू डी एक्स के साथ मिल चुका होगा इतना, तो ये पुट कर देंगे इसके जगह पर। एक्स का मान निकाल लीजिए आप, मतलब एक्स स्क्वायर का मान निकालिएगा तो जेड माइनस फाइव, देखिए कितना आसानी से आप यहाँ पर लिया है एक्स स्क्वायर का मान जेड माइनस फाइव, इसके जगह पर रूट जेड और ये आपको d z by two, two common है, सॉरी ये कांस्टेंट है तो आपको बाहर आ जाएगा वन बट्टा टू, ये जेड माइनस फाइव, ये जेड का power one by two, power आपको मल्टीप्लाई होगा ये दोनों, तो जेड का पावर वन बाई टू और जेड का पावर वन आपस में जुड़ेगा, जेड का पावर थ्री बाई टू।
ये माइनस फाइव इंटू जेड का पावर वन बाई टू। अब इसका नॉर्मली से जो आपको इंटीग्रेशन होता है अलग अलग करके तोड़ दीजिए या फिर एक, कोई मुश्किल नहीं है। ये तो three by two plus one, यहाँ पर three by two plus one, यहाँ पर आपको फाइव, ये फाइव का फाइव इंटू जेड का power one by two plus one, तो इस तरीके से हमने इसका इंटीग्रेशन तोड़ दिया। फाइनली आपके पास इसको मल्टीप्लाई करने के बाद इस तरीके से आपको आ चुका है। ये देखिए ये फाइव बट्टा टू है ना, ये टू ऊपर जाएगा तो ये टू ऊपर जाएगा, ये भी टू ऊपर जाएगा और टू टू कॉमन लेके इस टू के साथ अपना क्या होगा, खत्म हो चुका होगा। तो चलिए आगे इसमें आपको जेड की जगह पर जो मान था वो मान हमने यहाँ पर पुट किया। अब देखिए फाइनली यहाँ पर आपको फाइव बट्टा टू है, फाइव बट्टा टू है, यहाँ पर थ्री बट्टा टू है। हम यहाँ पर कुछ नया कर देते हैं, मतलब यहाँ पर फाइव बट्टा टू, यहाँ पर थ्री बट्टा टू, पावर की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको इन दोनों में आपको कॉमन क्या है, तो थ्री बाई टू, तो यहाँ पर थ्री बट्टा टू वाला हम एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का होल पावर थ्री बट्टा टू हमने कॉमन ले लिया, ये थ्री बट्टा टू लिखा हुआ है। अब चलते ये दोनों इनमें कॉमन लिया तो ये तो सिमिलरली ये फाइव बट्टा टू में से थ्री बट्टा टू गया तो इसका पावर वन हो चुका होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर माइनस फाइव, अब पंद्रह में से पाँच गया तो आपको प्लस दस, तो इस तरीके से आपका आंसर आ चुका है। ये नेक्स्ट प्रश्न हमारा फोर्टी फाइव, एक्स का power three under root x a x square plus b. आप इसके साथ क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। ये एक्स का पावर दो, ये कहाँ से आ चुका है एक्स का पावर दो, तो ये देखिए आपके पास जो है ये एक्स का पावर दो और यहाँ पर आपको ये एक्स इंटू डी एक्स कर दिया, और यहाँ पर हमने जो पुट करेंगे वो नई चीज़ नहीं है, इसके जगह पर अंदर वाले जो रूट के अंदर होता है ना उसके जगह पे पुट कर लिया जेड, मतलब आपको एक्स स्क्वायर का मान भी निकाल लिए और फाइनली आपके पास जो आ चुका two a x into d x बराबर डी जेड। कैसे, into sorry differentiation x into d x को अकेला कर दीजिए डी जेड बटा टू ए। चलिए यहाँ पर हमने पुट कर दिया, ये रूट जेड, ये z minus b minus a बटा ये कहाँ से आ चुका है, ये एक्स स्क्वायर का जो मान निकाले फाइनली आपके पास जो आ चुका है इस तरीके से, इस पर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। आपस में जो मल्टीप्लाई होता है जो बच्चा की तरह करते हैं मल्टीप्लाई, जेड का power one by two into z मतलब जेड का पावर थ्री बाई टू, इस तरीके से आपको मल्टीप्लाई हो चुका है जो नॉर्मल सा मल्टीप्लाई है। वन बटा टू ए स्क्वायर आपको बाहर क्यों आ चुका है देख सकते हैं आप, यहाँ पर, यहाँ पर ए था, ये भी ए बाहर आ चुका होगा, यहाँ पर वन बटा टू ए, तो ए वन बटा टू ए का स्क्वायर हो चुका है, इसीलिए तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने क्या किया और यहाँ पर जेड का पावर थ्री बाई टू मतलब फाइव बाई टू जेड का पावर थ्री बाई टू, तो इस तरीके से इसका नॉर्मल सा इंट्रोगेशन है। और यहाँ पर आपको टू ऊपर जा चुका होगा, इसका भी टू ऊपर, टू बाद में कॉमन ले लेंगे तो टू टू के नीचे कैंसिल हो चुका होगा, वन बट्टा ए स्क्वायर। ये देखिए यहाँ पर आपको एलसीएम लिया तो तीन का थ्री जेड का पावर पाँच बट्टा टू और यहाँ पर पाँच दूना दस, और सॉरी यहाँ पर तो दो तो कॉमन लेके काट दिए ना, तो फाइव बी जेड का power three by two. Finally आपके पास three b minus five b और यहाँ पर जो है इस तरीके से आ चुका है, जेड का मान हमने पुट कर दिया। देखिए यहाँ पर हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पर जेड का पावर तीन बाई टू ना, यहाँ पर तीन, तीन बाई टू क्या लिए कॉमन लिए जेड का पावर। अब चलते इसमें आगे, इसमें आगे करना क्या है, ए एक्स का पावर दो बी थ्री बाई टू, ये कहाँ से आ चुका है, ये जेड का मान पुट कर दिया है। यहाँ पर भी आपको इस तरीके से जेड का मान पुट कर दिया। फाइनली आपके पास जो कट कुट के जो मल्टीप्लाई करने के बाद और करने के बाद जो आपका आंसर आ चुका है three A three A x square minus two B और यहाँ पर ए एक्स स्क्वायर प्लस बी का पावर थ्री बाई टू, यहाँ पर आपको वन बट्टा फिफ्टीन ए स्क्वायर ये प्लस सी है। तो ये फाइनली आपका इसका क्या हुआ, आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स की बात कर देते तो आपको ये है डी एक्स बट्टा डी एक्स बट्टा क्या है आपके पास, डी एक्स बट्टा आपके पास है A square minus x square का थ्री बाई टू है। हम देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, अब देख सकते हैं यहाँ पर हमने क्या किया, देखिए ये एक्स स्क्वायर है ना, ये एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया, कॉमन तो ले सकते हैं ना, कॉमन लेने में आपका क्या जाता है, ले लीजिए कॉमन बिल्कुल आसानी से। ए स्क्वायर बट्टा एक्स स्क्वायर माइनस वन, देखिए हमने इसको क्या किया, कॉमन तो लिया, लेकिन आपको पावर थ्री बाई टू है, पावर को तो भूलना ही नहीं है। और ये थ्री बाई टू क्या एक्स स्क्वायर के बगल में हम इसका भी तो पावर थ्री बाई टू होगा ना, होगा ना बिल्कुल थ्री बाई टू, हाँ बिल्कुल होगा थ्री बाई टू, इसका भी होगा और इसका भी हो जाएगा। यहाँ पर हमने देख लिया ए स्क्वायर इंटू ए बट्टा एक्स स्क्वायर को वन माइनस और ये माइनस वन है ना, माइनस वन बराबर हमने इसको जेड मान लिया, अंदर वाले को जेड मान लिया। यहाँ से आपको ए स्क्वायर देखिए, यहाँ पर आपको ध्यान से देखने की बात है कि ए स्क्वायर आपके पास कांस्टेंट है, क्या है आपको ए स्क्वायर कांस्टेंट है, ए स्क्वायर कांस्टेंट है यहाँ पर, तो ए स्क्वायर माइनस टू बट्टा एक्स स्क्वायर मतलब क्या, ये वन बट्टा एक्स स्क्वायर है, इसका हम डिफ्रेंशिएशन किया तो आपको इस तरीके से आ चुका है। अब चलते इसमें हम आगे बात कर दें तो ये आपको ए स्क्वायर और यहाँ पर जो है ये, ये ए, ए स्क्वायर इसके तो बट्टा में जाएगा, डी जेड के बट्टा में, और ये आपको इसके साथ हम इसको रख देते हैं, टू बी इसके बट्टा में जाएगा, तो मतलब माइनस टू ए स्क्वायर एकदम आसानी से आ चुका है। यहाँ फाइनली आपको यहाँ पर पुट कर देना है, इसके जगह पर आपको जेड पुट कर देना है और इसके जगह पर आपको टू टू तो कैंसिल, ए टू टू कैंसिल आपको क्यूब आ चुका है नहीं, और एक्स क्यूब का मान हम यहाँ से निकाल चुके हैं, ये डी एक्स बट्टा एक्स क्यू, ओ ये दोनों मिलकर आपको बन चुका होगा क्या मालूम है, डी माइनस डी जेड बट्टा टू ए क्यू। देखिए कितना आसानी से यहाँ पर आपको इस तरीके का फॉर्म आ चुका है, या इसके जगह पर जेड, जेड का पावर तीन बट्टा दो। अब देखिए ये टू ए वन बट्टा टू ए स्क्वायर बाहर माइनस के साथ, ये डी, डी, डी जेड बट्टा थ्री, थ्री बाई जेड का पावर थ्री बाई टू ऊपर गया माइनस में, और जो इंटीग्रेशन करते हैं नॉर्मल सा माइनस तीन बट्टा टू प्लस वन माइनस तीन बट्टा टू प्लस वन, ये तो नॉर्मल सा इंटीग्रेशन है, और यहाँ पर इस तरीके से आपके पास आ चुका है। फाइनली आपका ये माइनस वन बट्टा टू है नीचे, क्योंकि यहाँ पर तो आपको घट जाएगा, देख लीजिए ये जो है ये, ये, ये आपको क्या है थ्री बाई टू है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये, ये आपको माइनस वन बाई टू है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये माइनस वन बट्टा टू और ये जेड का पावर वन बट्टा टू, क्योंकि ये नीचे आएगा तो जेड का पावर वन बट्टा टू। फाइनली आपके पास जो आंसर आ चुका है जेड का मान रखने के बाद एक्स बट्टा under root A square minus x square, ये कैसे आ चुका मालूम है आपको?
यहाँ पर हमने जेड का मान पुट किया। सर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास देखिए जेड का मान क्या था, देख लीजिए जेड का मान आपके पास इतना, ये मान पुट करिएगा A square minus X square बट्टा एक्स स्क्वायर। देख लीजिए यहाँ पर आप यहाँ पे मान पुट करिएगा तो इस तरीके से आ चुका है, रूट के अंदर है तो एक्स स्क्वायर का एक्स बाहर पलट कर ऊपर जाएगा। तो ये थोड़ा सा आप काम कर लीजिएगा, हम थोड़ा डायरेक्टली यहाँ पर कर दिए। ओके, चलते नेक्स्ट प्रश्न की ओर, फोर्टी सेवन की ओर। ये हमारे पास फोर्टी सेवन है और यहाँ पर फोर्टी सेवन की बात कर दे तो यहाँ पर वन बट्टा X square A square minus X square है। यहाँ पर हमने पुट कर दिया एक्स बराबर ए साइन थीटा, पुट कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, पुट कर दिया। ए स्क्वायर इसमें कॉमन ले लेंगे तो one minus sine square theta जो आपका फाइनली कॉस स्क्वायर थीटा बन चुका होगा। जो कटने वाला था मैंने उसे काटते चला, कोई मुश्किल नहीं है। ये कॉस बट्टा ये one minus sine square theta cos theta, यहाँ से cos cos cancel, D theta बट्टा sine square theta, sine square theta को cosec square theta, cosec square theta का integration minus cot cot theta और प्लस सी। अब देख सकते हैं इस तरीके से हमारा आ चुका है, ये कॉट थीटा के रिस्पेक्ट में आ चुका, कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर डायरेक्टली आपको यहाँ पर आंसर आ चुका है। ये कैसे आया मैं आपको छोटा सा आपको एग्जाम्पल दे दूँ। एक्स बराबर ए साइन थीटा हमारे पास था, अपन यहाँ पर क्या कर दिया, साइन थीटा के जगह पर जो है एक्स बट्टा ए लिख दिया। देखिए ना ए इसके बट्टा में जाएगा ना तो एक्स बट्टा ए। अब देखिए आपको कॉस थीटा चाहिए, देखिए ना यहाँ पर कॉट थीटा चाहिए ना, बिल्कुल हमारे पास एक्स बट्टा ए किसके बराबर है, साइन थीटा का मतलब साइन थीटा का मान मालूम है। मैंने क्या किया, ये एक्स बट्टा ए लिख दिया, ये नीचे वाला जो चाहिए ना बेस, जिसको कहते हैं ना बेस, जिसको आधार कहते हैं, आधार चाहिए हमको क्योंकि तो कॉस कॉट चाहिए, कॉट चाहिए के लिए आधार चाहिए, बिल्कुल आधार चाहिए। तो मैंने इसको निकाल लिया, A square minus X square अंदर रूट कर दिया क्योंकि हमको आधार चाहिए था। आधार का मतलब ये और ये बट्टा ये आसानी से निकल चुका, कॉट मतलब बेस बट्टा आपको होता है ना परपेंडिकुलर, तो बिल्कुल आसानी से आपने ये निकाल लिए। तो इसकी मदद से हमने ये काम कर लिया, कोई मुश्किल नहीं हुआ। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन नंबर 48 है। यहाँ पर आपको इंटीग्रेशन x का power three x square minus A square, यहाँ पर हमने पुट किया ये, ये वाले जो टर्म है ना इसके जगह पर जेड पुट कर दिया। इसका डिफरेंशिएशन क्या, two x into D x, मतलब एक्स इंटू डी एक्स का जो मान आ चुका डी जेड बट्टा टू। और देखिए फाइनली आपके पास ये एक्स स्क्वायर है into x into D x, x into D x का क्या तात्पर्य मालूम है आपको, ये एक्स का पावर थ्री इसके साथ एक्स के एक साथ भेज दिया। अब देखिए यहाँ पर आपको जो होगा ना एक नया फॉर्म के रूप में आ जाएगा जेड के तरीके के से। ये आपको Z Z plus A square, क्योंकि जेड का मान जो निकाल चुके थे, मतलब आपको देखिए ना जेड का मान कैसे निकाल सकते हैं यहाँ से, ये एक्स, एक्स का मान, एक्स स्क्वायर का मान बताइए क्या होगा, जेड प्लस ए स्क्वायर होगा, जेड का मान आपके पास ये है। और यहाँ पर देख लीजिए आपके पास जो एक्स स्क्वायर का जो मान था हमारे पास, ये वाला टर्म यहाँ पर हमने पहुँचा दिया, x into D x D Z बट्टा टू, ये जेड, जेड का पावर थ्री बट्टा टू। चलिए फाइनली यह वन बट्टा टू बाहर हो चुका है, ये आपको वन बट्टा टू ये वाला, ये जेड का, ये जेड जो है ना ये इनके बट्टा में भेज दिया, बट्टा में भेज सकते हैं ना भाग में, तो भाग में हमने भेज दिया। ये देखिए ये आपको क्या हो चुका है, जेड इंटू जेड, जेड बट्टा जेड का पावर थ्री बाई टू। अब देखिए जेड और ये आपको पावर जो है ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा ना, या फिर इस जेड का पावर वन ये नीचे आएगा, वन में से आपको तीन बट्टा दो घटाना, मतलब एक बट्टा दो, और यहाँ पर आपके पास ए स्क्वायर कांस्टेंट है बाहर, ये जेड का पावर तीन बट्टा दो। अब आपको नॉर्मल सा क्या करना, आपको क्या करना, आपको इंटीग्रेशन कर लेना। ये जेड का पावर माइनस वन बट्टा टू, यहाँ पर आपको जेड का पावर थ्री माइनस थ्री बट्टा टू ऊपर जा चुका है, और ये वन बट्टा टू, यहाँ पर आपको माइनस वन बट्टा टू, क्योंकि इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो माइनस वन बट्टा टू प्लस वन, और बट्टा में भी वही चीज़ लिखना है, यहाँ पर भी आपके साथ वही है। अब चलते हैं इसमें आगे थोड़ा सा देख लेते हैं। ये जेड का पावर वन बट्टा टू, यहाँ पर वन बट्टा टू, यहाँ पर ए स्क्वायर, ये जेड का पावर वन बट्टा माइनस वन बट्टा टू, ये माइनस वन बट्टा टू, ये माइनस आपको यहाँ पर आ चुका होगा। ओके, तो minus a square into Z का पावर माइनस वन बट्टा टू। अब देखिए ये आपको रूट जेड, ये रूट जेड कहाँ से आया मालूम है आपको? हाँ देखिए मैं आपको बता दूँ, ये वाला जेड का पावर वन बट्टा टू, ये माइनस है और ये ए स्क्वायर बट्टा अंदर रूट जेड। अब आपके पास फाइनली इस तरीके से आ चुका है। अब देखिए जेड रूट जेड का मान भी आपको पुट करना है। जेड का मान आपके पास क्या है, देखिए ना, जेड का मान x square minus a square, या आप पुट कर दीजिए, या फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, एलसीएम लेना है। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, जेड हो जाएगा, मतलब आपके पास जेड माइनस ए स्क्वायर बट्टा रूट जेड, इस तरीके से मान भी पुट करना बाकी है अभी। तो हमने जेड का मान x square minus a square put किया, ए स्क्वायर ए स्क्वायर यहाँ से कैंसिल हो चुका होगा, एक्स स्क्वायर सॉरी कैंसिल नहीं होगा, a square minus a square ना टू ए स्क्वायर हो चुका होगा। ओह मुझे लगा यहाँ पर प्लस है, इन दोनों माइनस में है तो जुड़ जाएगा। इस तरीके से आपका ये आ चुका है, ठीक है, ये बट्टा में है, कोई मुश्किल नहीं है। तो अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, forty nine under root tan x बट्टा sine x into cos x. मैंने अब देखिए यहाँ पर तो बहुत अच्छी बात है, कॉस एक्स है, ये साइन साइन एक्स है, ये कॉस एक्स है। देखिए हमने यहाँ पर क्या किया, कोई जादू नहीं किया, बस छोटा सा काम किया। देखिए sine x into cos x को हमने रहने दिया, कॉस एक्स से गुना भाग कर दिया, कर सकते ना, कर सकते। देखिए ना कॉस एक्स से हमने क्या किया, गुना भाग कर दिया, तो देखिए कॉस कॉस तो वापस से कैंसिल, वापस से मिल जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। नीचे देखिए कॉस स्क्वायर एक्स हो चुका है, है ना, या आपको देखिए ये ऊपर जाएगा तो सेक स्क्वायर एक्स हो चुका होगा, ऊपर जाएगा तो सेक स्क्वायर एक्स हो चुका है, और यहाँ पर आपके पास टेन एक्स है। अब देखिए यहाँ पर आपको टेन एक्स है, कैसे हो चुका मालूम है आपको? देखिए ये रूट टेन एक्स है और यहाँ पर एक नॉर्मल टेन एक्स है, तो आपके पास नीचे आपको एगो सिंगल आपको tan x root tan x बचेगा, कोई मुश्किल नहीं। यहाँ तक आपको समझ में दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर रूट में है ना, ये नॉर्मल है, ये इसमें रूट नहीं है, तो इसको टू टाइम लिख सकते हैं, एक को कैंसिल, आपके पास रूट टेन एक्स। चलिए फाइनली आपके पास जो है टेन एक्स बराबर पुट कर दिया जेड, पुट कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं। तो टेन एक्स का आपको differentiation sec square, yes, d x into d z. अब देखिए यहाँ पर इसके जगह पर आपको तो जेड आ चुका है, रूट जेड, या आपको सेक स्क्वायर की जगह पर आपको डी जेड, तो फाइनली आपको टू रूट जेड आ चुका है। इस फॉर्मूले होता है वन बट्टा रूट जेड का, वन बट्टा रूट एक्स का फार्मूला इंटीग्रेशन में टू रूट एक्स मतलब टू रूट जेड, जेड का मान जो था हमने पुट कर दिया, तो फाइनली आपका आंसर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, फिफ्टी इसी के साथ देखते हैं लास्ट होगा इसका शायद फिफ्टी। तो चलिए साइन का पावर पाँच एक्स बट्टा अंदर रूट कॉस एक्स। चलिए यहाँ पर हमने इसके ये कॉस दिख रहा है ना, ये कॉस, कॉस की जगह पर जेड पुट कर दिया, जेड पुट कर सकते हैं ना, कौन मुश्किल है। कॉस का आपको minus sine x into d x, और यहाँ पर देखिए ये साइन का पावर पाँच था ना, इसको अलग अलग लिख दिया, साइन का पावर चार into cos sine x into d x बट्टा रूट अंडर रूट कॉस एक्स। यहाँ पर देखिए इसको तोड़ दिया साइन का पावर दो का होल स्क्वायर, मतलब आपको कोई मुश्किल नहीं है, साइन को तोड़ दिया one minus cos square x का होल स्क्वायर बट्टा अंडर रूट कॉस एक्स और ये आपको साइन एक्स। अब देखिए यह जो पुट करने वाला काम है ना यहाँ पे किया है, आप शुरू में मत सोच लीजिएगा ये काम किए, ये काम जो किए हैं यहाँ पर, यहाँ पर इसमें पुट किए, इसमें कॉस की जगह पर जेड, यस जेड का स्क्वायर, क्योंकि कॉस स्क्वायर है, ये आपको नीचे भी जेड, यहाँ पर भी माइनस डी जेड। फाइनली आपके पास जो ए स्क्वायर या वन माइनस जेड स्क्वायर है ना, कोई मुश्किल नहीं है। आप इसको तोड़ दीजिए, a square minus two a b plus b square, और ये आपको माइनस डी जेड था जो माइनस बाहर भेज चुके हैं, नीचे रूट जेड है। अब देखिए ये सब के बट्टा में भेज दीजिएगा तो आपको इस रूप का काम करेगा ये। अब देखिए अब जो अपन के पास जो टोटली आ चुका है, क्या आ चुका है, इस तरीके से आ चुका है, देख लीजिए ना इस तरीके से, देखिए इस तरीके से आ चुका है। इसका रूट टू रूट जेड, इसका आपको जेड का पावर पाँच बट्टा दो, पाँच बट्टा दो, ये माइनस से वन बट्टा नाइन बट्टा टू, नाइन बट्टा टू। अब देखिए टू सम में है ना, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसका टू टू कैंसिल हो जाएगा, सॉरी कैंसिल तो होना ही नहीं है, ये टू टू कैंसिल नहीं होगा, ये ऊपर पलटी मारेगा, दो दूनी चरिया बनेगा, और यहाँ पर आपको ये भी ऊपर चला जाएगा, आपको दो बट्टा नौ। चलिए कोई मुश्किल नहीं, इस तरीके से आ चुका है। फाइनली देखिए आपके पास जो है कॉमन की बात करें तो यहाँ पर माइनस टू अंडर रूट कॉस एक्स आपको कॉमन है इन सब में। एक चीज़ यहाँ पर आपको छूट चुका है, यहाँ पर देखिए पाँच लिखा हुआ ना, यहाँ पे पाँच नहीं लिखा हुआ, ये पाँच के चक्कर में आपको गड़बड़ा सकते हैं। क्या गड़बड़ा सकते हैं, इसके बट्टा में पाँच होगा यहाँ पर, आप पाँच चिपका लीजिएगा यहाँ पे इस तरीके से, चार बट्टा पाँच ना, ठीक है नहीं पाँच तो लिखिएगा ना, दो तो ऊपर गया तो चार बना, नीचे तो पाँच बचेगा ही, ठीक है। चलिए ये पाँच आपके पास यहाँ पर लिखना बड़ा ज़रूरी है, पाँच आप लिख लीजिएगा, एडिंग कर लीजिएगा यहाँ पर पाँच, चार बट्टा पाँच। अब चलिए ये नीचे टू कैसे आ चुका है, देखिए ये जो कॉमन लिया माइनस टू, तो टू तो यहाँ पर है ही है, ठीक है। ये आपको अंडर रूट माइनस टू के साथ है, ये under root cos x, cos x का पावर वन बट्टा टू लिख सकते हैं क्या, होल पावर वन बट्टा टू, वापस से आपको ये रूट की तरह काम करेगा, हमने ले लिया। मतलब देखिए कॉमन का मतलब होता भाग, मैंने भाग देकर बताया, मतलब इतना हमने इसमें भी भाग दिया, इसमें भी भाग दिया। यहाँ पर पाँच लिखिएगा, बट्टा पाँच, चार बट्टा पाँच, क्योंकि पाँच छूट चुका है, ये वाला पाँच छूट चुका है, ये पाँच छूट चुका है, यहाँ पर दर्शा लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर यह वन बट्टा टू है ना, पाँच बट्टा दो में से एक बट्टा दो घटा दीजिए, नौ बट्टा दो में से एक बट्टा दो घटा दीजिए, फाइनली आपके पास जो आंसर आ चुका है ये इस तरीके से आपका आंसर आ चुका है। यहाँ पर आपको दो बट्टा पाँच वहाँ पर दर्शाइएगा तभी आंसर आएगा। यहाँ पर एक बट्टा नौ कॉस का पावर चार एक्स आ चुका है। ये फाइनली आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। क्वेश्चन नंबर ये ओ फिफ्टी वन है, ये डी एक्स बट्टा x into x square plus one का होल स्क्वायर है। चलिए इसको भी तोड़ ही लेते, का मुश्किल है।
एक्स के जगह पर टेन थीटा पुट किया, पुट कर सकते हैं ना, चलिए पुट कर दीजिए। डी एक्स टेन का sec square theta into d theta, चलिए पुट कर दिया हमने डी एक्स के जगह पर इतना, और अपन के पास आ चुका है, ये आपको एक्स के जगह पर टेन थीटा है, और यहाँ पर हो चुका है tan square theta plus one, one plus tan square theta sec square theta, और पावर दो है ना तो सेक का पावर चार थीटा। देखिए यहाँ पर तो ये दोनों खत्म हो चुका होगा, मतलब सेक का पावर दो थीटा बचा हुआ है। अब ऊपर से कॉस थीटा बचा ही हुआ, क्या मुश्किल है, कॉस बाई साइन ऐसा नहीं करने का। ये सेक स्क्वायर थीटा है ना, इसको लिख दीजिए कॉस स्क्वायर थीटा, ऊपर गया तो ये one minus sine square theta, नीचे साइन थीटा आपके पास है। ये मैंने पुट कर दिया, साइन थीटा बराबर जेड है, साइन का डिफरेंशिएशन होता है आपको कॉस, तो ये आपको कॉस जेड मतलब cos theta into d theta बट्टा बराबर डी जेड। लीजिए यहाँ पर हमने इसको चिपका दिया, ये सबके बट्टा में जेड जाएगा, मतलब सबके भाग में जाएगा, वन बटा जेड माइनस जेड स्क्वायर बटा टू, सॉरी जेड, तो यहाँ से जेड जेड खत्म, यहाँ पर फाइनली जेड और यहाँ पर वन बटा जेड, यहाँ पर log z minus z square बटा टू। देखिए जेड का मान जो है साइन थीटा है और जी जेड स्क्वायर का मान भी साइन थीटा है, मतलब साइन स्क्वायर थीटा बटा टू। अब देखिए आपको लाना क्या है, साइन को हटाना है, थीटा है यहाँ पर हटाना है। अब देखिए साइन थीटा बराबर आपके पास जो है टेन थीटा बराबर एक्स है, भाई साहब टेन थीटा का मान एक्स है तो साइन थीटा का मान क्या से निकलेगा, तो मतलब आपके पास जो परपेंडिकुलर बट्टा जो बेस होता है एक्स बट्टा वन है ना। अब चलिए ये चाहिए ना हमको, ये चाहिए ना, यहाँ पर आपको यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि ये मीठा हुआ है, यहाँ पर अंदर रूट एक्स स्क्वायर और अच्छा ये वाला चाहिए तो जुड़ेगा ही, कोई मुश्किल नहीं है। तो ये आपको ये एक्स स्क्वायर प्लस वन या वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखिए रूट के अंदर, तो वही तो साइन बराबर जो होता है ना आपको ये परपेंडिकुलर होता है ये, और ये हाइपोटेनियस होता है, तो ये परपेंडिकुलर बट्टा हाइपोटेनियस, हमारे पास परपेंडिकुलर एक्स और हाइपोटेनियस अंदर root one plus x square, यहाँ पर भी साइन है तो इसी प्रकार होगा। लेकिन याद रहे एक चीज़, ये रूट के अंदर है और ये होल स्क्वायर है, तो यहाँ से एक नया जादू बनकर आएगा, क्या बनकर आएगा वो देखिए, यहाँ से रूट हट चुका होगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये आपको एक्स का cos square, sorry x square, यहाँ पर आप देखिए इस तरीके से फाइनली आपका ये क्या आ चुका है, आंसर आ चुका है। ये क्वेश्चन नंबर आपका 51 था जो आपको ये लास्ट था, जो आपका क्वेश्चन ये सॉल्व हो चुका है।